विस्तृत घोषणा पत्र भारतीय जनता पार्टी का आने वाला है, संकल्प पत्र हमारा। लेकिन ये चुनाव केवल किसी को मुख्यमंत्री बनाने का चुनाव नहीं है या किसी पार्टी को सत्ता दिलाने का चुनाव नहीं है। ये चुनाव है Jharkhand को बचाने का चुनाव। रोटी, बेटी और माटी, इन तीनों की रक्षा करना हमारा संकल्प है। बांग्लादेशी घुसपैठियों के कारण यहाँ की डेमोग्राफी तेजी से परिवर्तित हो रही है। अब आप देख लीजिए, हमारे संथाल परगना में कभी आदिवासी आबादी 44 परसेंट से ज़्यादा थी, घट के 28 परसेंट रह गई। अगर बाकी आबादी भी देखें तो इन घुसपैठियों के कारण बाकी आबादी हिंदू और बाकी बुरी तरह प्रभावित हुई है, लगातार कम हो रही है। भारत की धरती पर जिनने जन्म लिया है वो सब हमारे अपने, लेकिन किसी दूसरे देश से लोग घुसपैठ आके करे और यहाँ रहने लगे और यहाँ की सरकार उनको संरक्षण दे। अभी घुसपैठ तेजी से जारी है क्योंकि इस वोट बैंक के लालच में हेमंत सोरेन की सरकार, गठबंधन की सरकार उनको घुसवा रही है, उनके आधार कार्ड बनवा रही है, उनका वोटर लिस्ट में नाम लिखवा रही है। और यह खतरा इतना बड़ा है कि वो आते हैं, हमारी धरती पर कब्जा करते हैं, माटी हमारी जा रही है। केवल धरती पर कब्जा नहीं करते, आदिवासी बेटियों से शादी करते हैं, बेटियों के टुकड़े टुकड़े करके फेंके गए हैं। रूबिका और अंकिता जैसी बेटियां काट काट के फेंक दी गई है। कई बेटियों को भ्रम के जाल में फंसाकर उनसे विवाह किया, उनके नाम पर संपत्ति खरीद रहे हैं और यह संपत्ति के मालिक बन रहे हैं। चुनाव लड़ जाती हैं बेटियों से शादी के चुनाव लड़वा दिया, तो स्थानीय सरकार पर कब्जा कर रहे हैं, यहाँ के रोजगार के अवसर कम कर रहे हैं। इसलिए रोटी मतलब रोजगार, माटी मतलब हमारी धरती पर घुसपैठियों का कब्जा ना हो, और बेटी, ये तीनों बचाना ये हमारा संकल्प है। और इसके लिए हम Jharkhand में nrc लागू करेंगे, नागरिकता का रजिस्टर बनेगा जिसमें स्थानीय निवासी रजिस्टर होंगे और जो घुसपैठिए हैं उनको चुन चुन के बाहर निकाला जाएगा। यह हमारा संकल्प है।
तो हम लोग उम्मीद करें कि अगला जो पॉइंट्स आएँगे आपके घोषणा पत्र उसमें ये रहेगा।
नहीं, ये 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 तो पॉइंट्स है ही, मैं कह रहा हूँ, जिम्मेदारी के साथ मैं कह रहा हूँ, ये पॉइंट्स तो है ही। ये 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 केवल सत्ता की लड़ाई नहीं है, ये तो Jharkhand को बचाने की लड़ाई है। तो हमारा प्रमुख मुद्दा है यही।
इनिशिएटिव लिया है किसान संगठनों से बातचीत करने का, एक दो मीटिंग भी हुई है, उस पर क्या उसका रिस्पांस रहा है और आज भी मीटिंग है तो इसको फ्यूचर में इसका कैसे देखते हैं, कितना पॉजिटिव रहेगा और क्या कुछ चेंज होगा?
हम सरकार केवल कृषि भवन में अफसरों के साथ बैठ के नहीं चला रहे। मोदी जी का ये कहना है कि संवाद होना चाहिए। मैंने किसानों और किसान संगठनों से संवाद प्रारंभ किया है। आज भी हमारी किसान भाइयों के साथ दिल्ली में बैठक है। किसान संगठन के साथ हम चर्चा करते हैं, वो अपनी समस्याएँ बताते हैं, समाधान भी उनसे पूछते हैं और उसके आधार पर जो बेहतर हो सकता है वो करने का प्रयत्न करते हैं। संवाद से समाधान और किसानों के कल्याण की योजना किसानों से बात करके ही बनाई जाए, इसलिए हमारी ये बैठक होती है।
आज भी है।
आज भी है, यहाँ से जाके मैं बैठक ही करूँगा।